ओम नमस्षिवाए श्रामण मास सुक्लपक्ष सुक्रवार त्रयोधसी तिथी दिन में 12 बजकर 55 मिनट तक लगी रहेगी तत्पस्चाथ 14 तिथी प्रारम्भ हो जाएगी चंद्रमा उत्तरा साढ़ा नक्षत्र में सुबह 6 बजकर 55 मिनट तक चलते रहेंगे तत्पस्चाथ 14 नक्षत्र में प्रवेश कर जाएगे जिसके नक्षत्र स्वामी चंद्रदेव है आज के जन्मे जातक सुंदर, सर्वगुन संपन, धनी और प्रसिद्धी पाने वाले होते हैं ऐसे जातक देवताओं की भक्ती में लीन, उदार हिर्दय वाले, भैरेवान और हस्मुख विचार धाराके होते हैं ऐसे जातक परंपराओं को निभाने वाले, मगर हमेशा ससंकित रहने वाले, प्रतेक कारे को काफी सोच विचार कर संपन्द करने वाले, भूमि संबंधी कारियों में निपुड और व्यापार में लाव पाने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा चंद्रमा और सनी की स्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे आज चंद्रमा की यूती मंगल और केतु के साथ बनी रहेगी चंद्रमा अपने नक्षतर में चल रहे हैं इसलिए सकारात्मक मानसी कुर्जा और कारे सैली में सुधार के साथ साथ रचनात्मक प्रबृत्ती और आत्मिश्वास बना रहेगा जिनके कारग्रह चंद्रमा होंगे साथी साथ मेश, तुला और मकर राशी वाले जातक भी अनुकूलता महसूस करेंगे मेश राशी के जात्कों के लिए चंद्रमा मकर राशी में केतु और मंगल के साथ दसमे घर में चल रहे हैं कारी योजनाएं बिक्सित होंगी नई क्रियाशिलता की प्रिणा मिलती रहेगी और काम करने का केंद्र बिंदू निर्धारित योजनाओं को विक्सित करना रहेगा साजेदारी लावदायक रहेगी, आर्थिक पक्ष सामाने रहेगा, सरकारी कामकाज पूरे होंगे घर ग्रिहस्ती और माता के संबंधों में सुधार संभावित है और घरेलू मामलों में सहयोग मिलता रहेगा ब्यावसाइक विवाद में सावधानी रखनी चाहिए और कारेचर से संबंधित यात्रा का योग बनता है अधेन अध्यापन में सहयोग मिलेगा और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा ब्रिश रासी के जात्कों के लिए पराक्रम बढ़ा रहेगा काम करने के प्रती पहल में कमी महसूस होगी करत भी निष्ठा बनी रहेगी मगर आलस और मानसी कोईश्थिरता लगी रहेगी हाला कि बहुत धिक्षमता का विकास होगा और अधिक्तम कारियोजनाओं की रूपरेखा सफल रहेगी नई कारियोजनाओं में लाव और साजेदारी में सफलता प्राप्त होगी साथ ही रूके हुए सरकारी कामकाश पूरे होंगे बिरोधियों से सावधानी अप्यक्षित है मन किसी अग्यात भ्रह से ग्रस्त रहेगा पिता के स्वास्त की चिंता लगी रहेगी मगर ब्यावसाई प्रतियसर परधा में लाव मिलेगा शिच्छा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और फास संबन्दी सावधानी अप्यक्षित है मिथुन डासी के जात्कों को आर्थिक चेत्र में सावधानी अप्यक्षित है और निर्णय लेने की चमता में उतार चड़ाव संभावित है हलाकि ब्यावसाइक उद्येशों की पूर्ती और आथिक लाव के प्रती सकारात्मा प्रिणा मिलती रहेगी और संबन्दित मामलों में छोटी यात्राएं भी संभावित है अनावसक चिंता और मानसिक दबाव भी महसूस हो सकता है हलाकि इस अकारात्मक उर्जा आस्तर और आत्मिश्वास कायम रहेगा जो कि आपकी ब्यावसाइक सफलता के लिए महत्पून होगा सिक्षा प्रत्योगिता के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साज्येदारी के कामों में लाव संभाव है साथ ही स्वास संबंध्री आवसक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं करक रासिके जात्मों की मानसिक सक्रियता बनी रहेगी कारेच छित्र में उप्साह और विकास की दर मन मुताबिक बनी रहेगी आर्थिक लाव मन मुताविक होता जाएगा मगर खर्ष की इस्तिती भी संभावित है कारी ओजनाएं आपके अनुरूप चलती रहेंगी और विरोधियों की साजिस नाकाम होगी मगर नीजी संबंदों में उतार चड़ाव और स्वास संबंदी जटिलताएं संभावित हैं विद्यार्थियों के लिए समय उन्कूल है सासन सताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और कारे की अधिकता लगी रहेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा शिंग राजी के जात्कों के लिए मनमेन नकारात्मक विचारों का उसना कामों में रुकावट, धन, खर्च और स्वास संबंधी समस्याओं का संकेत मिलता है उससाह में कमी बनी रहेगी मगर पारिवारिक, सहयोग और सकारात्मक पेरना जारी रहीगी कारिश्चेतर में उतार, चड़ाव संभावित है और आर्थिक लाब सामाने रहेगा सासन सपतावा और विधाग broke कर्मचारियों का सहयोग मिलता रहेगा संतान संबंदी चिंता बनी रहेगी सिक्सा प्रतियोगिता में प्रयास जाड़ी रखें स्वास संबंदी आवस्टर चावधानी बनाये रखें मौसम से संबंदीarta होने वाले संक्रमण से बचने की कोशिश करें कन्या राशी के जात्कों के लिए आर्थिक लाव के नए अउसर सामने आएंगे कारेच्छेतर में विकास और सरकारी सहयोग कायम रहेगा मगर ब्यावसाई गतिविधियों और आर्थिक लाव में उतार चड़ाव का संकेत मिलता है मानसिक ब्यगरता हर काम करने के प्रति जल्दबाजी और उत्साह में कमी संभावित है हाला कि सरकारी सहयोग बना रहेगा और अधिकतम काम पूरे होंगे साजेदारी के प्रस्ताव लावडायत रहेंगे अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और वायवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा तुला राज़े के जात्कों के लिए कारेश्यत की अनावसिक रुकावटने खत्म होंगी नीजी निवेश के लिए समय अनुकूल रहेगा और घर ग्रियस्ति पर खर्ट संभव है भूमी वाहन या प्रापर्टी संबंधी मामलों में निवेश हो सकता है चंद्रमा के नक्ष़त्र काफल आपके लिए लावडायक रहेगा मगर चंद्रमा के केतू के साथ होने से अनावर से घवराट, वेचैनी, निरणा लेने की छमता और आत्म संतुष्टी में उतार चड़ाओ संभावित है विद्याथियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा सरकारी काम काज पूरे होंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा ब्रिश्चिक राशिके जात्कों के भाग्यवस काम अच्छे होंगे चंद्रमा के अपने नक्ष्ट्र में चलने से रुके हुए काम संपन्ध होंगे और विवादित मामलों में सफलता का संकेत मिलता है आठिक लाफ सामाने रहेगा अच्छे कामों में खर्च की इस्थिती बनी रहेगी हाला कि संकाओं का दौर भी जारी रहेगा जो कि सकारात्मक पहल को प्रभावित करने का काम करेगा हाला कि कारेच छेत्व की मजबूती बनी रहेगी और पारिवारिक गायत की पूर्टी में आ रही रुकावटें खत्म होंगी शिक्षा प्रत्योगिता में सफलता हो सकती है प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामले फलिभूत होंगे धन्नु राशी वाले जात्कों के लिए वाणी पनियंत्रण और आर्थिक लेन देन में सावधानी अपेक्षित है ब्यावसाईक उदेशों में उतार चड़ाव और अनावस्यक रुकावट सम्भावित है महत्पु निरने सोच समझकर और धैरिक उर्वक लेना चाहिए रचनात्मक प्रयासों में देरी पारिवारिक मधूरता में कमी और मानसिक दबाव बना रहेगा हाला कि साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और सरकारी कामकाश पूरे होंगे विद्यातियों के लिए समय अनकूल है सगारात्मक पेरना जारी रहेगी हुबाइबाहिक प्रयास फलिभूत होंगे मगरवस्वाथ संबंधी सावधानी अपेक्षित है मकर राशिक जात्कों के लिए मानसिक कृढशीरता बनी रहेगी गचनात्मक प्रयाद सार्थक होंगे, सरकारी कामकाज में सहयोग मिलेगा, प्रतिनीधित्र करने का मौका मिलेगा और अंतर मन का सहयोग कारे छेत्र को बिक्सित करने में सहायक होगा। कुम पराश्ची वाले जात्कों के लिए नावस्य खर्च और ग्रिहोपयोगी वस्तुवों में निवेश की स्थित्थी बनी रहे की, ब्यावसाइक योजळनाओं में और संसाधनों में भी खर्च संभावित है, संबंदित मामलों में यात्रा का योग भी बनता है, हाला कि आर्थिक मामलों में सहयोग मिलता रहेगा और संसाधनों में बृधि होगी मगर भिरोधियों से सावधान जहें, साजिस के सिकार हो सकते हैं वाद विवाद से स новых मामलों में सावधानी अप्यक्षित है, अधेन अध्यापन के लिए समय अन्कूल रहेगा संतान संबंधी चिन्ता बनी रहेगी स्वास्थ पर सावधानी अप्यख्षित है और वाहन सावधानी से चलाएं मीन दाशी के जातकों के कारे छेतर में विस्तार होगा आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा आय संबंधी मामलों में सहयोग मिलता रहेगा रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी मगर आपके आत्मिश्वास में उतार चड़ाव संभावित है कारियो जिनाय सुचारू ढंक से चलती रहेगी साजेदारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें पारिवारिक पेरणा और सहयोग लावदायक रहेगा सिच्छा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और संतान संबन्दी चिन्ताओं में कमी आएगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा मगर पारिवारिक दाईत पर दबाव महसूस होगा आज के लिए वस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए